लगातार 400 पार का नारा दिया जा रहा है बीजेपी के द्वारा और उस बीच उत्तर प्रदेश एक बहुत अहम भूमिका निभाने वाला है। क्या कुछ विजन है और क्या कुछ मिशन है एक्शन और इलेक्शन से पहले?
देखिए, पहले मैं परिचय में आपको बताऊं, मैं बीजेपी यूथ का तीन बार अध्यक्ष रहा हूं, दो बार प्रभारी रहा हूं, पर्यटन का चेयरमैन रहा हूं और यूथ कमीशन का युवा नीति जो भारत सरकार की बनी है उसका भी मैं सदस्य रहा हूं। ग्यारह वर्ष तक महापौर के बाद डिप्टी सीएम और बीजेपी का राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रहा हूं। और बीजेपी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष के नाते मैं पूरे देश में जो सदस्यता महाअभियान था उसका इंचार्ज था और वो वर्ल्ड रिकॉर्ड बना था। ग्यारह करोड़ सत्तावन लाख मेंबर बीजेपी के बने थे माननीय अमित शाह जी के नेतृत्व में। और उसके बाद से अभी आजकल मेरे पास मैं नेशनल कन्वीनर हूँ लोकसभा चुनाव में विस्तारक योजना का और राज्यसभा का सदस्य हूँ। मैंने इतना परिचय इसलिए दिया कि मेरा जो अनुभव है और पूरे देश का भ्रमण करने का मुझे अवसर मिला है। अभी मैं बंगाल था, तमिलनाडु था, राजस्थान, मध्य प्रदेश और हरियाणा और उत्तर प्रदेश के तमाम जिलों को घूमने का, जाने का, कार्यक्रम करने का अवसर मिला। मैं अपने अनुभव और अपने कार्यक्रमों के आधार पर कह सकता हूं कि पूरा भारत बदला बदला सा है और ये चुनाव मुझे नहीं लगता कि पॉलिटिकल पार्टी लड़ रही है। ये चुनाव मैं कह सकता हूं दावे के साथ में कि पहला चुनाव आज़ादी के बाद है जो जनता स्वयं लड़ रही है। और यहां पर लोग बोलते ना, अभी थोड़े दिन पहले कहते शीत लहर चल रही है, फिर बोले कि राम लहर चल रही है। राम लहर पूरे देश में रही, लेकिन इस समय मोदी बयार जिसको बोलते हैं, मोदी जी का जो मैजिक है वो पूरे देश में है। तमिलनाडु ऐसे शहर में जहां, प्रदेश में जहां चंद कार्यकर्ता हमारे काम करते थे, आज भारी मोदी जी पहुंचे हैं तो कई लाख लोग केवल एयरपोर्ट पे पहुंच गए लेने के लिए। तो ये बदला बदला सा हिंदुस्तान मोदी जी का कार्यों को बखान कर रहा है गांव-गांव में। मैं परसों कौशाम्बी था और कौशाम्बी के गांवों पे जो लाभार्थी थे उनसे मिलने का कार्यक्रम था। जिस घर पे जाते थे हम लोग, अचानक पहुंचे थे, मतलब प्री प्लान करके नहीं गए थे, और घर का दरवाजा खटखटाते थे, आपके वहां कोई योजना आई, कोई कहता था कि गैस का सिलेंडर आया है, कोई कहता था किसान निधि है, कोई कहता था मुद्रा लोन में हमको मिला, कोई कहता शौचालय बना है। महिलाएं तो कार्ड लेकर चिल्ला चिल्ला कर बोल रही थी कि 10 किलो राशन हम लोग ढाई तीन साल से पा रहे हैं। तो ये एक, एक ऐसा स्वरूप था कि मोदी जी घर घर में पहुंच चुके हैं। ये चुनाव मैं समझता हूं लोग तो सपना देखते होंगे पॉलिटिकल पार्टीज के लोग, लेकिन मोदी जी के अलग तरीका है काम करने का। अब मैं गुजरात का प्रभारी भी रहा हूं, मैंने बहुत निकट से उनकी कार्यशैली देखी है कि वो स्वयं सपना नहीं देखते, जनता के जो सपने हैं उसको पूरा करने के लिए काम करते हैं। और अभी जो सुझाव मंगाए जा रहे हैं, केवल बीजेपी इसी समय पार्टी है जो अपने संकल्प पत्र के लिए पूरे देश से सुझाव मंगा रही है, और उन सुझावों का एक एक सुझाव का बारीकी से परीक्षण करने के बाद तब संकल्प पत्र तैयार करते हैं हम लोग। हम लोग घोषणा पत्र इसीलिए तैयार नहीं करते कि घोषणा करो और भूल जाओ, लेकिन संकल्प करो और एक एक संकल्प को पूरा करो। एक संकल्प पूरा नहीं हो रहा था सी ए ए का, वो आखिरी समय उसकी भी अधिसूचना जारी हो गई और वो सबके सामने आया। तो यही मैं कहना चाहता था कि आज के पॉलिटिकल जो सिनेरियो है उसमें विपक्ष लापता सा दिखाई पड़ रहा है।
डॉक्टर Dinesh Sharma, क्योंकि आपसे सवाल बहुत अहम हो जाते हैं और आपकी टिप्पणी भी बहुत अहम, उतनी ही अहम हो जाती है। आप संघ की बात करें, संगठन की बात करें और सत्ता की बात करें, तीनों में आपने हमेशा अहम भूमिका निभाई है देश में, तो आपकी टिप्पणी महत्वपूर्ण है। दो हज़ार सैंतालीस की बात की जा रही है, विकसित भारत की बात की जा रही है, आपकी परिकल्पना में विकसित भारत की परिभाषा क्या है?
तो इस, <laughs> ये तो बहुत साफ है। विकसित भारत का मतलब है हम गरीबी को बिल्कुल अपने से दूर भगा सकें, रोजगार का सृजन कर सकें, आत्मनिर्भर हो सकें, उत्पादन हमारा बढ़ा हो, निर्यात हमारे बढ़े और आयात कम हो, ट्रेड बैलेंस फेवर में हो, और जो इंडस्ट्रियल ग्रोथ है वो हमारी, अ, बढ़े और हर चीज़ में हम आत्मनिर्भर हों और लोग हमसे, अ, आयात करने की सोचें, हमको दूसरों से आयात करने की चेष्टा ना हो, हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा हो, हमारा प्रोडक्शन अच्छा हो, और जो अ, डिमांड का क्रिएशन है वो हमारे प्रोडक्शन के अनुसार हो। ये तमाम चीज़ों को अगर आप जोड़ लो तो वो विकसित राष्ट्र की परिभाषा में परिवर्तित हो जाती है।
लोकसभा चुनाव सामने है और लगातार आपके साउथ के दौरे लगे हैं और लगातार आप वहां काम कर रहे हैं। इस बार क्या मानते हैं, क्या अचंभित करने वाले आंकड़े दिखाई देंगे वहां?
देखो, आप उत्तर प्रदेश की जो उत्तर प्रदेश में तूफान है, और इस तूफान की तेज हवा दक्षिण पहुंच चुकी है और दक्षिण की जो आहट है वो मोदी जी का आगाज कर रही है और वो मोदी नाम जो है अब दक्षिण के लिए मैं समझता हूं एक अनिवार्यता बन गया है।
उत्तर प्रदेश की हवा और द-, उत्तर की हवा दक्षिण पहुंच गई है, तो क्या ये हवा जब लौट के आएगी तो 131 सीटों में से कितनी सीटें वापस दिल्ली लेके आएगी चुनावों के नतीजों में?
मैंने कहा ना, अब तो ये तो बहुत सीधा सा जवाब मोदी जी के भाषण में आ गया, आपकी बार 400 पार। और मुझको लगता है 400 पार उन्होंने कहा, 400 पार का मतलब 401, 402 नहीं, 400 पार का मतलब है बहुत ज़्यादा।
साउथ का कंट्रीब्यूशन कितना रहेगा?
यानी साउथ का पहले से कहीं ज़्यादा होगा और विपक्ष से ज़्यादा सीटें साउथ में बीजेपी पाएगी।
क्योंकि आपने कह दिया कि 400 पार, तो इंडिया गठबंधन कहीं बैरिकेटिंग का काम तो करेगा, कहीं ना कहीं तो करेगा। तो अगर 400 पार की अपन बात कर रहे हैं तो ये तो सब गायब हो गए। फिर क्या मानते हैं इंडिया गठबंधन कितना लेके जाएगा?
मैं आपके चैनल में दो तीन चीजें कह के जा रहा हूं। एक तो ये कि मोदी जी जून जुलाई में जब भी एक सौ ग्यारहवीं मन की बात वो करेंगे, तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने पे। एक बात। दूसरी चीज, लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष की कुर्सी खाली दिखाई पड़ेगी, उनके पास इतनी संख्या नहीं होगी कि उनका कोई नेता प्रतिपक्ष चुना जा सके। और तीसरी चीज, तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने के बाद इस देश में बड़ी घोषणाएं नहीं, बड़े सपनों को पूरा करने का उपक्रम आने वाले पांच सालों में होगा, जो पूरे विश्व के लिए अप्रत्याशित होगा।
अच्छा, आपके बयान काफी चर्चा में रहते हैं और क्योंकि हम चुनावों से संबंधित बात कर रहे हैं और इंडी गठबंधन का आपने जिक्र किया, ऐसे में गठबंधन के सारे बंधन खुल गए हैं और इंडी गठबंधन में भिंडी की सब्जी बन रही है जो कि जल गई है, आपके द्वारा ये बयान दिया गया, इसके ऊपर क्या मंशा थी आपकी?
देखिए, उनके नेताओं ने पहले इसको इंडिया कहा, फिर इंडिया का अर्थ खुद ही नहीं बता पाए कि वो आई से क्या, एन से क्या, डी से क्या, आई से क्या, फिर उन्होंने उसको इंडी कहना शुरू कर दिया। अब किसी ने मुझसे कहा कि उन्होंने कहा साहब इंडी बहुत स्वादिष्ट है, तो मैंने कहा स्वादिष्ट तो नहीं है, इंडी तो उस जली हुई भिंडी की तरह हो गया जो बगैर स्वाद के रहती है, उसको बगैर खाए लोग उसको फेंक देते हैं। और आज वास्तव में जो इंडी गठबंधन है उसकी स्थिति ये है कि उसके बंधन एक एक करके खुलते जा रहे हैं।
और रस्सी बच रही है। अब रस्सी की ऐठन नहीं जा रही कि राहुल जी रहेंगे, राहुल जी रहेंगे, प्रियंका जी रहेंगी, प्रियंका जी रहेंगी, सोनिया जी बनेंगी, राज्यसभा सदस्य बनना होगा सोनिया जी बनेंगी, लोकसभा लड़ना होगा तो राहुल जी वायनाड से भी लड़ेंगे, अमेठी से भी लड़ेंगे, लोकसभा लड़ना होगा तो रायबरेली प्रियंका जी लड़ेंगी, पूरा खानदान ही लड़ेगा। और अगर इनके सहयोगी को देखो आप तो समाजवादी पार्टी में क्या होगा, आदरणीय नेताजी लड़ते थे, फिर आदरणीय शिवपाल जी लड़ेंगे, आदरणीय अखिलेश जी लड़ेंगे, आदरणीय डिम्पल जी लड़ेंगी, उनके अच्छा जी लड़ेंगे, उनके धर्मेंद्र जी लड़ेंगे, उनके अब किनको किनको, बहुत बड़ा खानदान है ना। तो इन दो परिवारों का मिलन उत्तर प्रदेश की राजनीति में हुआ है। ये परिवारवादी हैं और बीजेपी राष्ट्रवादी है, इसलिए राष्ट्रवादी का मुकाबला परिवारवादियों से है। और मोदी का जो परिवार है वो वो आम जनता का परिवार है, इनका परिवार है वो अपना परिवार है। इसलिए अब उनकी तुलना करने का कोई औचित्य मुझे दिखाई नहीं पड़ता।
विपक्ष आप पर आरोप लगाता है कि आप इलेक्शन से पहले धमाके करते हैं। पहला धमाका उन्होंने कहा कि आपने राम मंदिर बना दिया, प्राण प्रतिष्ठा कर दी रामलला की। दूसरा धमाका कहा कि सीएए लागू कर दिया। तो अभी 16 तारीख को आचार संहिता लगने वाली है, लमसम माना जा रहा है। आज तारीख 14 है, 15 16 दो दिन है, कोई नया धमाका विपक्ष की नजरों में कौन सा रहने वाला है?
बीजेपी धमाका नहीं करती, बीजेपी धमाल नहीं करती, बीजेपी ढोंग नहीं करती, ढंग से काम करती है। और ढंग से काम करने का उसका प्रयास यही होता है कि जो कहा है वो करो, और जो कहा है वो करो कि यानी विश्वसनीयता, राजनीति में विश्वसनीयता का भाव आए। इसीलिए आज जो नारा दिया जा रहा है ना, मोदी गारंटी है, मतलब मोदी की गारंटी को पूरा करने की गारंटी भी मोदी है। वो इसीलिए कहा जा रहा है, हम धमाका की जरूरत नहीं, हम पांच साल काम किए हैं, वो साढ़े चार साल धमाल करते हैं और जो छह महीना होता है उसमें पॉलिटिकल टूरिज्म करते हैं, दौड़ पड़ते हैं आदरणीय भाई और भैया और बहनें। और पता चला कभी वो काशी विश्वनाथ बाबा में वो क्रूज बोट जो योगी जी ने बनवा दिया उस पर घूमते हुए दर्शन करने चले जाएंगे, तो कभी राहुल जी चले जाएंगे लेप के चंदन का टीका कोट पहन के उस पर जनेऊ डालकर गोत्र को याद करते हुए बाएं हाथ से बाएं हाथ से वो जो जय हनुमान ज्ञान गुण सागर करते हुए। तो अब एक की एक पॉलिटिकल पार्टी के नेता को कभी नानी जी सपना देती थी, वो कहते थे ना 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 बेटा ना जाना, नानी ने कहा है कि वो तोड़ के बनाया गया जगह पर भगवान का दर्शन नहीं करना। अब पता नहीं कौन नानी जी ने कहा कि बाबा जी ने कहा, लोग पहुंच गए ना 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 ना, लोगों ने कहा कि भगवान के दर्शन जरूर करना, जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस हूँ लोक को जागर, और संकट ते हनुमान छुड़ाई का भजन करने लगे। अब आज हनुमान चालीसा कर रहे हैं, ये अच्छे दिन नहीं है। वो जो कहते थे आदरणीय अखिलेश जी से एक इंटरव्यू आया था, उनका मैं भगवान को नहीं मानता, मैं पूजा नहीं करता, आज वो शंकर भगवान का मंदिर बना रहे हैं।
आज आप देखो कि आज राहुल जी पहली जनवरी को वो इटली और स्विट्जरलैंड की यात्रा करके अपना न्यू ईयर बनाते थे, आज वो चंदन लगा रहे हैं। आज उनके मन में माथे पर चंदन है, मन में क्रंदन है, और क्रंदन का कारण जनता में मोदी का वंदन है। तो इसलिए ये सब आप देखो, ये सपा बसपा माकपा बाकपा साहब आप पाप जितने दल हैं आपको उड़ते हुए दिखाई पड़ेंगे चुनाव में। और ये चुनावी जो बयार है ना, मोदी बयार, इसमें ये अपने अस्तित्व को खोते हुए दिखाई पड़ेंगे।
विपक्ष कहता है कि आपने मंदिरों का कॉपीराइट ले रखा है।
मंदिर पाप है क्या? मंदिर आर्थिक समृद्धि का परिचायक है। पहले दक्षिण क्यों, आप एक हिस्ट्री पढ़ो ना, यहां पढ़े लिखे लोगों की कमी है। पहले जो दक्षिण में मंदिर बनाते थे, दक्षिण आर्थिक साधन का, रोजगार का माध्यम हुआ करता था। लोग पर्यटक बन के आते थे तो यातायात ठीक होता था, लोगों को कभी बैलगाड़ी का, कभी रेलगाड़ी का, कभी हवाई जहाज का लाभ मिलता था। आज अयोध्या बनाए, आप एक एनालिसिस कराओ, मथुरा का जो उसका काशी विश्वनाथ कॉरिडोर बना है, पहले आते थे अगर हजार तो अब आते हैं लाख, दस लाख, करोड़, और करोड़ लोग आएगा। अगर काशी में ठहरेंगे तो उनको रिक्शा भी चाहिए, तांगा भी चाहिए, टैक्सी भी चाहिए, बस भी चाहिए, रेल भी चाहिए, हवाई जहाज भी चाहिए, ठहरने के लिए होटल भी चाहिए, चढ़ाने के लिए फूल भी चाहिए, माली को भी लाभ है, कर्मकांडी ब्राह्मण को भी लाभ है, जो दर्शन कराने का गाइड है उसको भी लाभ है, रेस्टोरेंट वाले को भी लाभ है, जहाँ से वो खाने का सामान खरीदता उसको भी लाभ है, परिवहन वाले को लाभ है। यानी अप्रत्यक्ष रूप में रोजगारों का सृजन का केंद्र मंदिर है, आर्थिक समृद्धि का प्रतीक मंदिर है, आस्था का प्रतीक मंदिर है। और मंदिर भगवान का जहां स्वरूप है वो सत्य का आधार मंदिर है, धर्म का आधार मंदिर है, और जो धर्म को धारण करता है वही धर्म निरपेक्षता के भाव से लोकतांत्रिक परंपराओं को अक्षुण्ण रख सकता है। तो अब आप अयोध्या बन रहा है, करोड़ों लोग आ रहे हैं, देश विदेश इंटरनेशनल हवाई अड्डा बन गया है, चारों तरफ इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक हो गए, वो आईटी सिटी बन रही है। हाँ, वो वो धार्मिक पर्यटन के जो क्षेत्र हैं, माता विंध्याचल में करोड़ों लोग पहुंचने लगे हैं। वो धार्मिक पर्यटन, ये स्विट्जरलैंड आप जाकर, जो मैं टूरिज्म का भी मिनिस्टर रहा हूँ, तो टूरिज्म का चेयरमैन रहा हूँ, टूरिज्म में मैंने तीन पीएचडी कराई हैं और दो किताबें मेरी टूरिज्म पे हैं। स्विट्जरलैंड ऐसा देश की निन्यानबे प्रतिशत जो आय है वो टूरिज्म से है। अब भारत की आय का साधन अगर धार्मिक पर्यटन है इसको हम बना रहे हैं। काशी, मथुरा, अयोध्या, हमारे यहाँ पहाड़ चले गए हैं। अब हमारा टूरिज्म एक आस्था भी और आस्था के साथ साथ पर्यटन भी। तो ये आर्थिक, आप दस साल बाद आप बात करोगे, आपका चैनल बात करेगा तो आप देखना उत्तर प्रदेश की, जो उत्तर प्रदेश पूरे पूरे भारत का सर्वोत्तम प्रदेश, उद्यम प्रदेश बनकर जब निकलेगा ना, तो एक तरफ जेवर के हवाई अड्डे की आमदनी होगी, दूसरी तरफ इन काशी, मथुरा और अयोध्या से बने हुए मंदिरों से आई हुई, ये विंध्याचल से आई हुई, ये नैमिष से आई हुई मंदिरों की आय होगी, और यहाँ के लोगों में उस आय से हिंदू भी सुखी होगा और उस आय से मुस्लिम भी सुखी होगा।